लोगों का स्वागत है आपकी अपनी हवेली पर। तो इसमें हम डिस्कस कर रहे हैं एग्जाम्पल नंबर फोर को, जो कि ये रहा एग्जाम्पल नंबर फोर है हमारा Number System का। तो इसमें हमको डिस्कस करना है रूट टू, तो यानी कि हमने लोकेट करना है इसमें रूट थ्री, सॉरी, तो रूट थ्री को हमने नंबर लाइन पे लोकेट करना है। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में रूट टू को लोकेट करके दिखाया था, I hope आप लोगों को वो समझ में आ, आ गया हो। तो हम रूट टू को आसानी से लोकेट कर सकते हैं, आप लोगों को वो समझ में आ गया होगा। तो यहाँ से मैं जल्दी से आपको रूट टू को लोकेट करके दिखा देता हूँ। अब मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ। अगर हमारे पास में मान के चलिए कोई ट्राइंगल है, ठीक है, ऐसा कोई ट्राइंगल है, अगर उसमें ये वाली जो हमारी लेंथ है ये रूट टू हो जाए और ये वन हो जाए, तो ये वाली लेंथ कितनी आएगी? तो ये वाली लेंथ हमारी कितनी आएगी अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। तो ये हाइपोटेनियस है और ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, हाइपोटेनस का square is equal to square the sum of square of perpendicular and base, ठीक है। तो यहाँ से परपेंडिकुलर कितना हुआ, रूट टू का स्क्वायर, और बेस कितना हुआ, वन का स्क्वायर। तो रूट टू की स्क्वायर की वैल्यू आ गई टू और ये वन आ गया, तो यहाँ पे थ्री आ गया। हाइपोटेनियस की वैल्यू कितनी हुई, रूट थ्री। तो ये रूट थ्री आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, ठीक है, तो ये रूट थ्री आना चाहिए। तो सीधी सी बात है, हमको जब नंबर लाइन पे इसको शो करके दिखाना है तो हमें एक तो रूट टू की वैल्यू चाहिएगी, ओके, और एक तो हमें रूट टू की लेंथ चाहिएगी और एक वन लेंथ चाहिएगी। वन तो हम आसानी से पता कर सकते हैं क्योंकि ये तो नंबर लाइन पे होता है, रूट टू की हमें पहले निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो कैसे निकालेंगे, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में निकाली थी, ठीक है, तो सेम हम उसी तरीके से जो है लेंथ, अ, इसकी निकालेंगे तो नंबर लाइन पे। तो चलिए मैं नंबर लाइन आपको शो करके दिखा देता हूँ। अभी मैं आपको शो करता हूँ नंबर लाइन। तो देखो नंबर लाइन सबसे पहले बना लेते हैं। ये हो गई हमारी नंबर लाइन, ठीक है। अब नंबर लाइन में ये क्या हुआ, ये ज़ीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, और इधर जो सब नंबर होते हैं वो माइनस के चलते हैं। तो यहाँ पे हमको सबसे पहले क्या दिखाना है, रूट टू को। तो रूट टू के लिए तो बिल्कुल सिंपल सा मैंने आपको बताया था भाई, हमने ये तो ले लिया बेस और ये ले लिया हमने परपेंडिकुलर, ये भी वन लिया। उसके बाद ये वाली जो वैल्यू आई ये कितनी हो गई, रूट टू हो गई, ठीक है। तो इसमें तो आपको कुछ ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन हमको रूट कितना निकालना है, हमको निकालना है रूट थ्री। तो रूट थ्री के लिए हम परपेंडिकुलर या बेस में से कोई एक वैल्यू हमारी रूट टू होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने मान लिया ये तो रूट टू वाली लेंथ हो ही गई, ठीक है। तो इस पे हमने एक परपेंडिकुलर लेंथ और खींच ली वन सेंटीमीटर की, ठीक है, सॉरी वन यूनिट की, वो नहीं पता हमें कि सेंटीमीटर में या मीटर में, हमने वन यूनिट माना। तो अब हमको इसको देख के ऐसा लगता है कि अगर मैं इसको यहाँ पे ऐसे मिलाऊंगा तो ये कितना आएगा, अगर मैं इसको ट्राइंगल मान लूँ ए बी सी, तो ए सी की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, रूट थ्री होगी। कैसे होगी, हमें पता है ए सी का square is equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, और ए सी की वैल्यू कितनी है पता नहीं, हमको निकालनी है। ए बी की वैल्यू कितनी है, रूट टू का स्क्वायर, और बी सी की वैल्यू कितनी है, वन का स्क्वायर। तो ये क्या हुआ, two plus one is equal to three and the value of A C is equal to under root three. तो ये अंडर रूट थ्री आ गया। तो इससे हमको क्या पता लगा कि जो ये वाली लेंथ निकल के आई, ओके, ये वाली जो लेंथ निकल के आई ये रूट टू रूट थ्री है। तो अब हम क्या करेंगे, हम कंपास की हेल्प से यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो मेज़र करेंगे और उसको हम इस तरीके से एक आर्क लगा देंगे, और जो ये आर्क होगा जहाँ पे ये नंबर लाइन पे कट करेगा, जहाँ पे ये नंबर लाइन पे कट करेगा वही हमारी जो डिस्टेंस होगी वही रूट थ्री डिस्टेंस होगी। तो यानी कि ये वाली जो ये जितनी लेंथ हुई यहाँ से लेके यहाँ तक ये रूट थ्री हुई। तो रूट थ्री की एक्चुअल में जो वैल्यू हम मान के चलते हैं वन पॉइंट सेवन थ्री, तो ये आप याद रखिएगा। एक्चुअल में तो देखो ये एपरी में यानी कि इरेश इरेशनल नंबर होता है, जिसको कि हम अपरिमेय संख्या बोलते हैं, तो ये इरेशनल नंबर होता है और इसकी ये मतलब चलते जाता है इस तरीके से। लेकिन हम एक जो वैल्यू एज्यूम करते हैं अप्रोक्स में वो वन अपॉन सेवन थ्री को हम एज्यूम करते हैं, तो वो आपको ध्यान में रखना है। ऐसे ही हम रूट टू की value one point four one four assume करते हैं, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो इस तरीके से हम नंबर लाइन पे लोकेट करते हैं कोई भी इरेशनल नंबर को। आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा उसमें मेनली हम डिस्कस करेंगे जो आपकी एक्सरसाइज है 1.2, ठीक है। तो थैंक यू, आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा, इसके लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।